इसके साथ ही रुक करते अगली खबर की ओर, जहां मध्य प्रदेश के दमोह में एक बस स्टैंड में आग लगने से सात बसें जलकर खाक हो गई हैं। बता दें, सीएसपी अभिषेक तिवारी ने बताया है कि आग पर काबू पा लिया गया है और किसी व्यक्ति के हताहत होने की कोई सूचना फिलहाल नहीं मिली है। इसके साथ ही आग लगने के कारण की जो है जांच की जा रही है, पर यह आग काफी भीषण थी, जिसके चलते सात बसें आपको बता दें इसकी चपेट में आ गई और वो जलकर राख हो गई हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं जो नजारा है कितना भयंकर है और वहां पर अगर कोई शख्स मौजूद होता तो उसके भी जान को खतरा हो सकता था। हालांकि पुलिस की तरफ से बताया गया है कि जांच में सामने आया है कि इस पूरे हादसे के बीच किसी के हताहत होने की खबर नहीं है, लेकिन जिस तरह से आग लगी है इसकी चपेट में कई बसें आ गई हैं और आपको बता दें इसके साथ ही काफी भीषण जो है ये आग देखने को लग रही है। तो वहीं आपको बता दें जिस तरह से ये आग की खबर सामने आई है और देर रात को ये आग लगी थी, जिसके बाद हालांकि आग लगने के कारणों का अभी तक पुष्टि नहीं हो पाई है, सामने नहीं आ पाए हैं मुख्य कारण, लेकिन जिस तरह से तस्वीरों में देख पा रहे हैं यह आग काफी भीषण है और बताया जा रहा है कि आग पर फिलहाल काबू पा लिया गया है। और इसके साथ ही सीएसपी अभिषेक तिवारी की तरफ से कहा गया है कि इस पूरे हादसे में किसी के हताहत होने की कोई खबर अभी तक नहीं आई है। और पूरा बता दें यह पूरा मामला जो है दमोह का है, जहां पर मध्य प्रदेश के दमोह में एक बस स्टैंड में आग लग गई, जिसकी वजह से सात बसें जलकर खाक हो गई हैं। बता दें सात बसें इस आग की चपेट में आ गई हैं, जिसके बाद जांच की गई और आग पर काबू पा लिया गया। इसके साथ ही ये बताया गया है कि किसी व्यक्ति के हताहत होने की कोई खबर इसमें नहीं है और ये पूरा जो मामला है मध्य प्रदेश के दमोह बस स्टैंड से सामने आया है, जहां पर आग लगने की वजह से सात बसें जलकर खाक हो गई हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से आग लग चुकी है। तो वहीं इस बारे में ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता नुपुर सक्सेना हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नुपुर, जिस तरह से हम देख पा रहे हैं आग काफी भीषण है, तो जानना चाहेंगे क्या मुख्य कारणों का पता चल पाया है?
जी देखिए, जो दमोह जिलों में बस स्टैंड में आग लगी है, इसमें सात बसें जलकर खाक हो गई थी, लेकिन अभी तक आग किस किन कारणों से लगी है उसका अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया है। फिलहाल इस मामले में ज्यादा जानकारी की प्रतीक्षा की जा रही है।
जी नुपुर, ये जानना चाहेंगे कि जो आग लगी है, सात बसें इसमें जो है झुलस गई हैं, पुलिस की तरफ से हालांकि बयान दिया गया है किसी के हताहत होने की खबर नहीं है, पर हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या कुछ मंजर वहां पर है और कितना नुकसान जो है, पैसों की बात करें तो कितना कितने का नुकसान जो है देखने को मिल रहा है?
जी, ये जो बस स्टैंड में आग लगी थी इसमें सात बसें जलकर खाक हो गई, लेकिन इस घटना में किसी के भी हताहत होने की अभी तक खबर नहीं है। और साथ ही पल्लवी, आपको ये मैं बता दूं कि जिन बसों में आग लगी उनमें तीन बसें नूरी कंपनी की है, दो बसें हरियन कंपनी की है, एक बस जैन ट्रेवल्स की है और एक बस किसकी है इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे पल्लवी ये, ये है कि इस हादसे में ये गनीमत रही कि बसों में लगी आग बस स्टैंड पर संचालित दुकानों में नहीं लगी, वरना बहुत बड़ा हादसा हो सकता था।
जी नुपुर, जानना चाहेंगे क्या कुछ कार्रवाई पुलिस की तरफ से अब की जा रही है, जिस तरह से पूरा हादसा देखने को मिला है और कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है, तो क्या कुछ कार्रवाई पुलिस की तरफ से देखने को मिल रही है?
जी, अभी आग के कारणों का पता लगाया जा रहा है और उसके बाद आगे की जांच की जाएगी।
जी नुपुर, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।
जिस तरह से ये आग थी काफी भीषण रही और आपको बता दें कि करीब सात बसें जो हैं बस स्टैंड पर जो खड़ी थी वो जल चुकी हैं, खाक हो चुकी हैं। इसके साथ ही आपको बता दें किसी के हताहत होने की खबर फिलहाल नहीं आ पाई है और पुलिस लगातार मामले की जांच में जुटी हुई है।